हे गाईज वेलकम तो कैशिफाय प्रेजेंट्स हलो अपस इस एपिसोड और इस एपिसोड में बात करेंगे कुछ ऐसे आपस के बारे में जिनसे आप आराम से अपने फोन की स्क्रीन को रेकॉर्ड कर सकते हैं अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको टेकनोलिजी रिलेटेड अपडेट्स रेगिलरली मिलती रहें गाइस हम सबके फोन की स्क्रीन पर काफी कुछ इंट्रेस्टिंग होता रहता है जिसके लिए आपको लगता होगा कि अरकाश में किसी आप से फोन की स्क्रीन को रेकॉर्ड कर लेता वैसे तो अब काफी सारे Android phones में ये feature available हो गया है पर अभी भी बहुत सारे ऐसे phones हैं जिनमें ये feature available नहीं है पर ये feature बहुत काम का है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो apps जिनसे आप बहुत easily अपने phone की स्क्रीन को रेकॉर्ड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं, Screen Recorder No Ads के बारे में, यह app काफी popular हो गई है बहुत थोड़े से टाइम में इसके नाम की वज़े से, जैसे कि इसका नाम सजेस्ट करता है, इस app में ads नहीं है, इस app का user interface काफी simple है, आप आराम से इससे screen record कर सकते हैं, और use कर सकते हैं, यह app HD quality में screen recording कर सकती है, वो भी 60 frames per second की limit तक, इस app की मदद से आप screen recording के अंदर अपनी voice भी आड़ कर सकते हैं, इस app की एक और खासियत है, इसमें आपको मिलेंगे video editing के कुछ basic features, जैसे कि video trimmer, notes maker, etc, यह android phones की screen recording के लिए एक बहुत ही बढ़िया app है, वेल अब चलते हैं अपनी दूसरी app की तरफ, AZ screen recorder, AZ screen recorder बहुत ही popular app है screen recording के लिए, यह app बहुत सारे customizations और tools प्रोवाइड करती है, phone की screen को record करने के लिए, यह app आपको options देती है different different resolutions चूज करने के लिए, starting from 240 pixels to 1080 pixels, और सिफ resolution ही नहीं, आप bit rate भी choose कर सकते हैं, 1 Mbps से लेकर 12 Mbps तक, आपको इस app में frame choose करने के options भी मिलते हैं, starting from 24 frames per second to 60 frames per second, इस app में भी आप audio record कर पाएंगे, चाहे फिर वो internal आवाज हो या फिर external, इस app में आप आराम से time lapse video बना सकते हैं, और editing के बहुत सारे options आपको मिल जाएंगे, जैसे की video trimming, substituting audio, आप video के अंदर text भी add कर सकते हैं, और इतना ही नहीं, यह app accidental touches और shaking से भी video को बचाती है, वैल अब चलते हैं अपनी अगली app की तरफ, super screen recorder, वैल यह app नाम से ही super है, एकदम free app है, और इस app की मदद से आप सिर्फ screen recording नहीं कर सकते, साथी में उससे related sounds भी add कर सकते हैं, मुझे personally इस app का recording icons और menu बहुत पसंद आए, काफी simple menu है, और इस app को समझना काफी आसान है, इस app का एक special feature है, note tool का, जिसकी मदद से user किसी भी area को mark कर सकते हैं, या फिर screen recording के साथ साथ कुछ भी draw कर सकते हैं, और अपनी creativity भी दिखा सकते हैं, इस app में भी आपको मिलते हैं screen recording के different resolutions, starting from 240 pixels to 1080 pixels, आप इस app में भी frames per second और bit rate को अपने हिसाब से modify कर सकते हैं, overall यह सबसे best और आसान app है screen को record करने के लिए, वेल अगली आप की तरफ चलते हैं, और अगली आप है Mobi Zen Screen Recorder, जैसे कि हमने अभी तक आपको जित्ती भी apps बताई, Mobi Zen Screen Recorder भी वैसे ही काम करता है, इसके अंदर भी आपको सारे basic features मिल जाएंगे, 240 to 1080 pixels तक के resolution चूज़ करने के options, और 0.5 से 12 Mbps तक का bit rate चूज़ करने का option, उसके बाद 5 frames per second से लेके 60 frames per second तक आप frames चूज़ कर सकते हैं, साथ ही में आपको मिलते हैं same basic features जैसे की video editor, voice recording, etc. पर इस app की खासियत क्या है, ऐसा क्या है जो इस app को अलग बनाता है बाकी app से, वैल इस app में आपको मिलेगा clean mode, इस mode की मदद से आप video record कर सकते हैं without watermark, and this sounds like a relief, इस mode में users लोगों को भी change कर सकते हैं, अगर आप किसी brand के लिए video record कर रहे हैं, तो ये काफी गामा सकती है, Mobizen screen recorder, वैल अब चलते हैं अपनी अगली app की तरफ, ADV screen recorder, ADV screen recorder app के भी basic features बाकी app से काफी मिलते हैं, वैल इस app की मदद से भी आप एक screen recording को different resolutions में, different bit rates में और different frames में record कर सकते हैं, लेकिन ADV screen recorder comes with a unique feature, ये app अपने users को पॉमेट करता है 3 seconds का delay अड़ करने के लिए, which can help you, अगर आपको starting में कुछ add करना है, कोई title add करना है, कोई sponsor का नाम add करना है, anything which will work to make your video a better video, इस app में आप internal और external दोनों sound record कर सकते हैं, इस app में watermark नहीं आता, जो बहुत सारी free apps में आता है, which is a headache at times, इस app की मदद से आप अपनी पसंद का logo और text भी add कर सकते हैं, Well, all and all, ये पांचो की पांचो apps में कुछ features similar हैं, लेकिन हर एक app का अपना एक unique feature है, जो बना देता है आपकी जरूरत के साब से उसे perfect fit, तो अब आपको decide करना है कि आपके लिए कौन सी screen recording app, एक perfect screen recorder है, and जो भी आप आपको आपके साब से बढ़िया लगी हो, तो वो कौन सा feature है, जिसकी वज़स से आपने उस app को choose की है, आप नीचे comment करके बता सकते हो, और ये जितने भी apps के बारे में हमने आपको बता है, इन सभी apps के download links आपको नीचे description box में मिल जाएंगे,